क्रिसमस जो कि ईसाई समुदाय का बहुत ही बड़ा त्यौहार है और इसे बहुत ही ज़्यादा धूमधाम से मनाया जाता है। 25 दिसंबर को इसे बहुत ही अच्छे से मनाया जाता है और ऐसे पर्व वाले दिन आप भी बहुत सारे उपाय कर सकते हैं। इनफैक्ट उसमें से जो भी उपाय आपको अच्छे लगे वो भी आप कर सकते हैं, जिससे कि आपका भाग्योदय भी होगा, घर में सुख शांति आएगी और बच्चों में भी आप काफ़ी सारे चेंजेस देख पाएंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर से पूरा देखिएगा।
सब्सक्राइब कीजिए Induuji Ke Remedies चैनल को और बेल आइकन प्रेस कीजिए रेगुलर लाइव रेमेडीज़ के लिए।
नमस्कार, मैं indu ahuja आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि जो क्रिसमस का त्यौहार आता है, आपको जैसे कि पता भी है कि 25 दिसंबर को मनाया जाता है, लेकिन कोरोना की वजह से पिछले साल ये थोड़ा सा फीका फीका पड़ गया। अब इस साल फिर से ग्रहण लग गया है ओमिक्रॉन का, तो अब देखते हैं किस तरीके से ये त्यौहार मनाया जाएगा। लेकिन हाँ, आप घर बैठे-बैठे तो ज़रूर से इस त्यौहार को अच्छे से मना सकते हैं। घर से बिना निकले भी इस त्यौहार को आप इंजॉय कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं तो कहूँगी कोई भी इसको इंजॉय कर सकता है। और बच्चों का तो सबसे ज़्यादा फेवरेट होता है सांता क्लॉस, और बच्चों को तो उम्मीद होती है सांता क्लॉस की कि उन्हें बहुत सुंदर सुंदर गिफ्ट्स मिलेंगे, क्योंकि छोटे बच्चे को बहुत ही ज़्यादा प्यार होता है गिफ्ट से और सांता क्लॉस से। सांता क्लॉस एकदम मस्त आते हैं और क्योंकि वो मूवीज़ में देखते हैं ना ये चीज़, तो उन्हें बहुत ज़्यादा अच्छी भी लगती है। तो आज मैं उससे रिलेटेड आपको उपाय बताऊंगी, आप खुद परिवर्तन देखेंगे और मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हाँ अब आपके जीवन में परिवर्तन आ रहा है। सबसे पहले मैं बात करूँगी क्रिसमस ट्री के बारे में। क्रिसमस ट्री आज के दिन आपको पता है कि बहुत अच्छे से डेकोरेट किया जाता है, लेकिन ऐसा भी माना जाता है कि क्रिसमस ट्री भाग्य उदय करता है। इससे काफ़ी सारे वास्तु दोष भी दूर होते हैं, इससे नकारात्मक जो ऊर्जा होती है वो भी दूर होती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। आप खुद पॉजिटिव महसूस करने लग जाएंगे। जो भी वास्तु दोष होते हैं इससे दूर होती है, ये सारी नेगेटिविटी को पुल कर देता है। कभी भी क्रिसमस ट्री का आपने शेप देखा है, वो एक ट्रायंगल की तरह होता है। तो अगर दक्षिण दिशा आपकी बहुत ज़्यादा खुली है, क्योंकि ऐसा भी माना जाता है कि दक्षिण दिशा जो होती है वहाँ की जो एनर्जी होती है वो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव होती है। अगर उस तरफ खिड़कियाँ हैं या बालकनी है तो आप वहाँ पे क्रिसमस ट्री तो ज़रूर से लगाएं। और सबसे बेस्ट दूसरा भी तरीका होता है नॉर्थ। नॉर्थ में आप छोटा सा क्रिसमस ट्री लगा सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट में भी, यानी कि उत्तर पूर्व के कोने में भी आप क्रिसमस ट्री लगा सकते हैं। लेकिन दक्षिण दिशा में अगर लगाएंगे तो वहाँ पे तो मैं कहूँगी 1, 3, 6 या 9, इस तरीके से आप ज़रूर से लगाएं। लेकिन इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जो आपका मेन दरवाज़ा है, मुख्य दरवाज़ा है, उसके ठीक सामने क्रिसमस ट्री नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो उससे नेगेटिव एनर्जी आपके घर में आने लग जाएगी। तो आप साइड्स में लगा सकते हैं, बालकनी में, खिड़की में, गार्डन में आप लगा सकते हैं। अच्छा, आपने देखा होगा कि जब भी क्रिसमस आता है तो क्रिसमस ट्री पे बहुत सारी लाइट्स लगाई जाती है।
और उस पर घंटियाँ लगाई जाती है, गुब्बारे लगाए जाते हैं। ऐसा आप करते हैं तो इससे बहुत ज़्यादा अच्छी घर में पॉजिटिव फीलिंग आती है, भाग्य उदय होने लग जाता है। आपके जो भी अब तक काम नहीं हो रहे थे वो अब से काम होना शुरू हो जाएंगे। हो सके तो असली वाला क्रिसमस ट्री अगर आप रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा। बहुत लोग क्या करते हैं कि आर्टिफिशियल जो क्रिसमस ट्री होता है उसको ही डेकोरेट करके रख देते हैं, लेकिन अगर आपके पास ऑप्शन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप उसको एनर्जी दे के रख सकते हैं कि ये रियल क्रिसमस ट्री है और ये मुझे वैसी ही एनर्जी देगा। तो उस तरीके के वाइब्रेशंस आप उसमें दीजिएगा तो वो काम करेगा। फिर भी मैं प्रेफर करूँगी कि अगर आप असली क्रिसमस ट्री रखेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसा भी माना जाता है कि क्रिसमस ट्री पे अगर आप छोटी-छोटी मोमबत्ती टांगते हैं या उसके आगे ही आप मोमबत्तियां जलाते हैं तो इससे बच्चों की उम्र बहुत ज़्यादा लंबी होती है, साथ ही साथ घर में खुशहाली आती है, रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा प्यार बढ़ जाता है और अगर कोई व्यक्ति बीमार है तो उसमें भी धीरे-धीरे सुधार आने लग जाता है। तो अगर आपको हेल्थ इश्यूज़ या घर में बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि लड़ाई झगड़े होते हैं तो इस बार क्रिसमस ट्री रख के इसको डेकोरेट ज़रूर से कीजिएगा। आप खुद मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हाँ अब आपको घर में बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस हो रहा है। ये कहीं पे भी आपको क्रिसमस ट्री आसानी से मिल जाएगा। और जो क्रिसमस का जो त्यौहार होता है वो बच्चों का तो बहुत ही ज़्यादा फेवरेट होता है। उन्हें हमेशा ये उम्मीद होती है कि हमें कोई ना कोई गिफ्ट मिलेगा। अब सेंटा तो पेरेंट्स भी बन सकते हैं, है ना, भाई या बहन कोई भी बड़ा जो घर में वो बन सकता है या दोस्त बन सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सेंटा क्लॉज की ड्रेस ही पहने, आप सेंटा की तरह उनके पास में रात को ना गिफ्ट रख सकते हैं। आप बच्चों को पढ़ाई और खेलकूद के अलावा आ, संगीत के बारे में उन्हें सिखा सकते हैं, म्यूज़िक के बारे में बता सकते हैं, क्योंकि देखिए म्यूज़िक जो होता है ना वो मेडिटेशन की तरह काम करता है। तो आप छोटे बच्चों को इसका महत्व सिखा सकते हैं, जैसे गिफ्ट में उन्हें कोई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट दे दिया, इससे उनका कंसंट्रेशन भी बहुत अच्छा होगा और वो अच्छी एनर्जी में, मतलब जो एनर्जी है वो उनकी अच्छी जगह पे इस्तेमाल होगी। नहीं तो यूजुअली क्या होता है, घर बैठ बच्चे बैठे बैठे क्या करते हैं, मोबाइल पे ही रहते हैं। तो अगर वो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ करने लग जाएंगे तो ये बहुत ही बेस्ट हो जाएगा, उनका कंसंट्रेशन भी अच्छा होगा, मोबाइल से भी दूर रहने लग जाएंगे। तो ये एक बेस्ट गिफ्ट उनके लिए हो सकता है। अभी कोरोना की वजह से बच्चे बाहर नहीं निकल पा रहे, तो आप क्या कर सकते हैं, उन्हें ऑनलाइन चिड़ियाघर दिखा सकते हैं, उन्हें एनिमेटेड मूवीज़ जो जानवरों और पक्षियों की होती है वो दिखा सकते हैं, उन्हें हर एक जानवर और पक्षी के बारे में एक्सप्लेन कर सकते हैं, नॉलेज भी बढ़ेगा और बच्चे बहुत ज़्यादा इंस्पायर भी होते हैं। उसी के साथ साथ आप उन्हें पज़ल गेम्स दे सकते हैं, जैसे कि कुछ ना कुछ, जैसे उसमें एनिमल बनाना हो गया, कोई भी चीज़ हो गई, आप उन्हें इस तरह से पज़ल गेम गिफ्ट में दे सकते हैं, तो ये भी बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। जो छोटे बच्चे होते हैं ना वो कच्ची मिट्टी के समान होते हैं, जैसे आप उन्हें ढालेंगे वो वैसे ही बनते चले जाएंगे। आदत डाल सकते हैं जो अपनी मन की बातें उसको शब्दों में कैसे ढालें। आप उन्हें डायरी गिफ्ट कर सकते हैं, आप उन्हें सिखा सकते हैं कि रोज़ की जो डेली रूटीन है उसमें क्या-क्या पॉजिटिव बातें हुई, क्या-क्या अच्छी बातें हुई, वो डायरी में लिखते चले जाएँ। तो इस तरीके से करेंगे तो ये उनकी आदत बनती चली जाएगी और उससे क्या होगा, कंसंट्रेशन भी अच्छा होगा, उनकी मेमोरी भी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। बहुत ही अच्छी अच्छी फैंसी फैंसी डायरीज़ मिलती हैं, तो वो उन्हें आप ला के दे सकते हैं।
बच्चों को ना कहानी सुनना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। पहले तो जब पेरेंट्स होते थे, रात को सोने से पहले बच्चों को हमेशा कहानी सुनाया करते थे या नानी या दादी उनको कहानी सुनाती थी। इनफैक्ट मैंने भी अपने बेटे को बचपन में बहुत कहानी सुनाई है। जब तक वो आठ साल का नहीं होगा, रोज़ मैं उसे कहानी सुना दी थी। कितना भी मैं बिज़ी हो जाऊँ, ये मेरे शेड्यूल में फ़िक्स रहता था। लेकिन बहुत बार पेरेंट्स के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता, वो थक जाते हैं या शेड्यूल उनका बहुत ही ज़्यादा बिज़ी होता है। तो ऐसे में आप उन्हें अच्छी छोटी छोटी स्टोरी बुक्स ला के दे सकते हैं स्टोर से। तो अगर वो इससे पढ़ेंगे तो एक लेसन भी सीखेंगे, क्योंकि हमेशा स्टोरी के नीचे कोई ना कोई एक मोरल होता है, एक आ, सीख होती है कि ये स्टोरी से, ये कहानी से उन्हें क्या सीख मिली। अगर बचपन से ही ये चीज़ उन्होंने आप सिखाना शुरू कर देंगे तो वो उनके दिमाग में परमानेंट फीड हो जाएगी। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और उसी के बलबूते पे ये सारी बातें भी मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ। इसी के साथ साथ आप आज के दिन किसी को भी लकी बैम्बू ट्री गिफ्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके लिए भी अच्छा होगा और सामने वाले के लिए भी अच्छा होगा। तो इस उपाय को ज़रूर से कीजिएगा, जो भी मैंने आज आपको उपाय बताए हैं। और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपकी ये वीडियो शेयर करने से बहुत लोगों की प्रॉब्लम्स दूर हो सकती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो मुझे लाइक करके ज़रूर से बताइएगा। और हाँ, इसमें से आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट कौन सा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत ज़्यादा तहे दिल से खुशी होगी। तो हम मिलेंगे अगले एपिसोड में। नमस्कार।